प्यूबर्टी एज पीरियड हर एक इंसान की लाइफ का सबसे गोल्डन पीरियड है। लेकिन आपके मन में आप सवाल आ रहे हैं प्यूबर्टी एज क्या है, कब आते हैं और इससे Height के क्या संपर्क है। देखिए प्यूबर्टी एज वो होते हैं जो हमें बॉयज़ से मेन बनाते हैं। मतलब इस एज में आपको बहुत कुछ चेंजेस आने वाले हैं आपकी लाइफ में और बहुत कुछ चेंजेस हो जाते हैं। जैसे कि आपकी गले की जो वॉइस है, आपकी वॉइस पहले चेंज हो जाते हैं, वॉइस आपको डीप हो जाते हैं। आपकी जो बियर्ड है, बियर्ड उगने लगते हैं, नया नया बियर्ड ग्रो होने लगते हैं। आपकी बॉडी में जितने भी अनवांटेड हेयर है वो ग्रो होने लगते हैं इस पीरियड में। और सबसे ज़्यादा काम वही आते हैं कि आपकी बोन की लंबाई सबसे ज़्यादा बढ़ती इस प्यूबर्टी एज में सबसे ज़्यादा बढ़ती है, क्योंकि इस एज में आपकी बॉडी में जो ग्रोथ प्लेट है एकदम ओपन रहता है और आपकी बोन की लंबाई सबसे ज़्यादा ग्रो होती है। तो गाइस प्यूबर्टी एज कब आते हैं? देखिए प्यूबर्टी एज हर एक की लाइफ में एक एक टाइम पे आ सकते हैं, लेकिन सत्रह के अंदर ही प्यूबर्टी एज पीरियड आ जाते हैं। जैसे कि किसी को 14 से लेकर 16 तक आते हैं, किसी को 15 से लेकर 17 तक आता है और गर्ल्स में पीरियड के बाद ही प्यूबर्टी एज पीरियड शुरू हो जाते हैं। तो प्यूबर्टी एज पीरियड में इंसान की लाइफ एकदम बदल जाते हैं, क्योंकि हर कोई बॉयज़ से मेन हो जाते हैं और गर्ल्स से वुमेन हो जाते हैं। तो प्यूबर्टी एज में तो बहुत लोग अपनी Height को ग्रो कर लेते हैं, लेकिन बहुत लोगों को प्यूबर्टी एज में समझ नहीं आते कि हमें क्या करना है, क्या कर, करना चाहिए, क्योंकि उस एज में हम समझते नहीं है कि Height की कितनी इंपॉर्टेंस है हमारे लाइफ में। जैसे कि मैं जितने भी Height gain के ऊपर वीडियो बनाया, मैंने देखा उसमें जितने भी ट्रैफिक है, मतलब जो लोग हम मेरे वीडियो देखे उनमें सिर्फ 10 से लेकर 15% तक ही लोग प्यूबर्टी एज में है, यानी कि 17 के नीचे है। 17 के नीचे के लोग उसमें सिर्फ 10 से 15% है और 17 के ऊपर, 17 के ऊपर है अराउंड 85% तक लोग 17 वर्ष के ऊपर है, जो 18 वर्ष किसी के 30 वर्ष तक हो गई, मतलब 18 वर्ष के ऊपर ही लोगों को समझ में आया हाँ हमारी Height की ज़रूरत है और Height हमें बढ़ाना चाहिए। तो औरों की तरह मुझे भी 18 वर्ष के बाद ही फील हुआ हाँ मुझे थोड़ी एक्स्ट्रा इंचेस चाहिए, क्योंकि 18 वर्ष के बाद ही आप देखोगे कि आपकी जो फ्रेंड सर्कल है उनमें से बहुत लोग लंबा हो गए, आपसे लंबा हो गए, आपसे आगे चले गए, तो आपको तभी फील होगा कि मुझे थोड़ा एक्स्ट्रा इंचेस चाहिए। तब मैंने अपनी ग्रोथ प्लेट को चेक किया, देखा मेरा ग्रोथ प्लेट ऑन था। ग्रोथ प्लेट Height gain के लिए सबसे एक महत्वपूर्ण चीज़ है ग्रोथ प्लेट कि ग्रोथ प्लेट अगर आपकी ऑन होगी तो आपकी कोई चिंता के विषय नहीं है, आपकी Height gain ज़रूर होगा। तो उसके बाद मैंने कोशिश किया कि मेरा जो एच लेवल है, यानी कि ह्यूमन ग्रोथ जो हार्मोन्स है, उसको कैसे अपनी बॉडी में और ज़्यादा इंक्रीज़ करें। इंक्रीज़ करना शुरू कर दिया। सबसे पहले हिट किया मैं अपनी diet को। मैं अपनी diet में ज़्यादा कैल्शियम, ज़्यादा विटामिन डी, फास्फोरस, मैग्नीशियम, ये सब कुछ ऐड करना शुरू कर दिया और मैं अपनी diet को हमेशा हाई प्रोटीन diet ही रखता हूँ। प्रोटीन से आप अपनी बॉडी में बहुत कुछ करा सकते हो, क्योंकि प्रोटीन हमारी बॉडी में ओवरऑल एक मेंटेन रखता है। तो मैंने अपनी diet के साथ साथ थोड़ी बहुत स्ट्रेचिंग exercise करना शुरू कर दिया और उसके बाद मैंने कोशिश किया हैंगिंग करने का। हैंगिंग Height gain के लिए हैंगिंग बहुत ही एक अच्छी exercise है। हैंगिंग करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है अपने लाइफ में, तो हैंगिंग करना ज़रूर मत भूलिए। तो प्यूबर्टी एज में जो लोग है और जो लोग इस वीडियो देख रहे हैं, प्यूबर्टी एज में हम क्या करते हैं, हम स्कूल में थे, बहुत लोग ही स्कूल में है, ऑलमोस्ट सभी स्कूल जाते हैं। तो प्यूबर्टी एज में पढ़ाई के चक्कर में बहुत लोग ठीक से अपनी न्यूट्रिशन को पूरा नहीं करते, खाना ठीक से नहीं खाते, दिन में आते एक बार ही खाना खा पाते हैं और exercise को दूर की बात, ठीक से खेलने के समय भी नहीं होते। प्यूबर्टी एज में आपको क्या करना है, आपकी Height gain के लिए आपकी diet जो है उसे पूरा करना है, आपको स्ट्रेचिंग exercise करना है, थोड़ी बहुत हैंगिंग करने की कोशिश करनी है। हैंगिंग बहुत ही एक अच्छी exercise है अपनी Height को गेन करने के लिए, इसलिए हैंगिंग ज़रूर करने की कोशिश करें। और जो लोग अपनी प्यूबर्टी एज को पार कर चुके 18 वर्ष के बाद Height gain करना चाहते हो, तो उसके लिए पहले आपको चेक करना है कि आपकी ग्रोथ प्लेट ऑन है या फ्यूज़ हो गए। अगर आपके ग्रोथ प्लेट ऑन है तो आपके लिए Height gain करना इतना मुश्किल का काम नहीं होगा। ग्रोथ प्लेट अगर ऑन है तो आपको कोशिश करना है कि आपकी बॉडी में एच जे लेवल यानी कि ह्यूमन growth hormone को कैसे और इंक्रीज करें। बहुत लोग ऐसे एक्टिविटीज़ नहीं करते जो खेल कुदाई होती है, जो बॉडी के ऊपर हम जिम वगैरह जाते हैं, वर्कआउट करते हैं, ऐसा कुछ ना करने की वजह से उनकी बॉडी में फैट हो जाते हैं और ह्यूमन growth hormone डिक्रीज हो जाते हैं, इसलिए उनके Height कम हो जाते हैं। किसी लोगों की तो पोस्चर की वजह से भी Height ग्रोथ कम हो जाते हैं, इसीलिए आपको देखना है कि आपकी ग्रोथ प्लेट ऑन है या ऑफ है और आपकी बॉडी में कितना फैट परसेंटेज है। अगर आपकी बॉडी में ज़्यादा फैट परसेंटेज है उसे घटाना है, फैट को इमीडिएटली घटाना है, नहीं तो आपकी बॉडी में ह्यूमन growth hormone डिक्रीज हो जाएगा और आपके Height gain नहीं होगा। और उसके बाद आपको करना है क्या, ठीक से diet लेना और हैंगिंग exercise ज़रूर करना। रोज़ 30 सेकेंड तक हैंगिंग करना, दिन में 2 से 3 बार तक हैंगिंग करते जाना है, तीन तीस सेकंड करके। अगर आप 30 सेकंड नहीं हो रहा है तो 20 सेकंड करिए, नहीं तो 10 सेकंड करिए, लेकिन हैंगिंग ज़रूर करिए। हैंगिंग से Height सबसे ज़्यादा गेन होते हैं और सबसे अच्छा स्ट्रेचिंग exercise है, मैंने खुद करके देखा है। लेकिन इसके बाद भी कुछ लोगों की Height नहीं गेन होता है क्योंकि उसके शरीर में हो सकते हैं कुछ अदर्स बीमारियां हैं, या तो जो जेनेटिक डिसऑर्डर है वो भी हो सकते हैं, या तो थायराइड हार्मोन्स की प्रॉब्लम है, कुछ ऐसे प्रॉब्लम है जिनकी वजह से कुछ लोगों की Height gain नहीं होते। तो उसके लिए आपको कुछ टेस्ट करवाना चाहिए जिससे आपकी Height gain क्यों रुक गई है वो देखना ज़रूरी है। तो गाइज जो लोग प्यूबर्टी एज में हो वो अपनी diet को ज़रूर मेंटेन करिए, ज़रूर अपनी exercise को मेंटेन करिए और हैंगिंग करिए, क्योंकि ये आपकी लाइफ की गोल्डन पीरियड है। इस पीरियड में आप अपनी कुछ भी कर सकते हो, आपकी लाइफ के साथ कुछ भी आप कर सकते हो, अपनी Height gain ज़रूर करा सकते हो। तो उस पर आप ध्यान ज़रूर देना। जो लोग 18 वर्ष की पार हो गए हो तो उसमें चेक करना कि आपकी ग्रोथ प्लेट ऑन है या फ्यूज़ हो गए। अगर आपकी ग्रोथ प्लेट ऑन है तो अच्छे से ह्यूमन growth hormone को कैसे इंक्रीज़ करें उसके ऊपर मैंने एक वीडियो बना दिया है, तो उस वीडियो को ज़रूर देखिए और कोशिश करना कि ह्यूमन growth hormone को इंक्रीज़ करने की और रोज़ाना exercise और हैंगिंग करने की। तो गाइस इसी तरीके से मैं अपनी लाइफ में 3 इंच तक का Height gain किया हूँ।
18 के बाद, और अभी भी लगे हो Height gain करने के लिए, और आप भी कर सकते हैं इसी तरीके से लाइफ में। लेकिन आपको एक सोच बदलना है कि आपको दो चार दिन में यानी कि सात दिन के अंदर ही आपको Height gain करवाना है। तो यही सोच में अगर आप जी रहे हो तो इस सोच को पहले चेंज करो, नहीं तो Height gain नहीं होगा। तो इस सोच चेंज करने के बाद आपकी रोजाना लाइफस्टाइल को चेंज करो, जो एक्टिविटीज़ आप नहीं कर रहे तो उसे करो, जो diet आप नहीं ले रहे थे उसे diet को पूरा करो। और ये Height gain एक लॉन्ग टर्म पीरियड है, उसके लिए आपको समय देना होगा, उसके लिए आपको ठीक से diet और जो exercise वगैरह उसे मेंटेन करते जाना है। तो इसके बाद आपकी Height ज़रूर गेन होगा। तो गाइस आज की वीडियो यही तक है। वीडियो अगर अच्छा लगा और वीडियो में आपके कुछ बेनिफिशियल लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। ऐसी वीडियो देखने के लिए Hindihealthtips4u को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लेना।